Hi guys, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपनी स्टैटिस्टिक्स बुक से dispersion चैप्टर स्टार्ट करेंगे। इससे पहले आप लोगों ने मीन मीडियन मोड पढ़ा था जिसमें काफ़ी सारे फॉर्मुलेज थे, राइट? तो वही सारे फॉर्मुलेज आपको इसमें भी मिलेंगे, यानी कि इस चैप्टर में भी काफ़ी सारे फॉर्मुलेज हैं, बट कुछ टॉपिक आसान है, कुछ मुश्किल है। मुश्किल तो मैं नहीं कहूँगी, लाइक प्रैक्टिस की नीड है, ठीक है। तो एक बार एक ओवरव्यू लेते हैं इस चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें हैं, आखिर dispersion का मतलब होता क्या है, तो पहले इसको समझते हैं। तो गाइस dispersion का मतलब होता है कि जो भी आपके पास सीरीज है, सीरीज आपको पता है तीन टाइप की होती है, इंडिविजुअल, डिस्क्रीट और कंटिन्यूअस। इंडिविजुअल आपको पता है सिर्फ एक्स गिवन होता है, डिस्क्रीट में उसके साथ फ्रिक्वेंसी गिवन होती है, और कंटिन्यूअस कैसी होती है, zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, ऐसे टाइप, है ना। तो हमारे पास जो तीनों सीरीज होती हैं उनके डेटा में कितना वेरिएशन है, ठीक है, यानी कि जो भी हमें डेटा गिवन है, चाहे वो मार्क्स गिवन है, चाहे वो आपको एज गिवन है, कुछ भी गिवन है, उनके डेटा में कितना वेरिएशन है, उस वेरिएशन को फाइंड आउट करना dispersion होता है। लाइक अगर मुझे कोई डेटा गिवन है मार्क्स का, स्टूडेंट्स के मार्क्स फाइव से स्टार्ट हुए, टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी, डेटा जाते जाते फिफ्टी पर पहुंच गया, तो वेरिएशन कितना है सीरीज में, उसे हम dispersion कहते हैं। तो dispersion का मतलब is a measure of the variation of the item. Item कितने एक दूसरे से क्या हो रहे हैं, वेराई कर रहे हैं, हमारी सीरीज में कितना गैप है। तो वेरिएशन को कैलकुलेट करना आपका क्या कहलाता है, dispersion. और इस वेरिएशन को कैलकुलेट करते कैसे, कितने टाइप से वेरिएशन कैलकुलेट होता है। तो गाइस देखो, एक होता है एब्सोल्यूट, एक होता है रिलेटिव मेजर, और थर्ड होता है आपका ग्राफिक, जिसमें आप लॉरेंस कर्व बनाते हो। एब्सोल्यूट में हम लोग एक तो सीरीज का करते हैं dispersion from the spread value, जिसमें दो मेथड आ जाते हैं, रेंज एंड क्वार्टाइल डेविएशन, जो कि हम सीखेंगे, ठीक है। और dispersion फ्रॉम एवरेज में आपके मीन डेविएशन और स्टैंडर्ड डेविएशन आते हैं, जबकि रिलेटिव में इन्हीं चारों के कोफिशिएंट आते हैं, यानी कि जो हमने रेंज पढ़ा, coefficient of range, quartile deviation पढ़ेंगे तो coefficient of quartile deviation, coefficient of mean deviation and coefficient of standard deviation. तो बहुत मतलब अभी आपको ऐसा लग रहा होगा बहुत सारा चैप्टर है, बहुत बड़ा है, ऐसा नहीं है। ये जो भी फॉर्मूलेज है आप इन्हीं के साथ एक एक फॉर्मूले होंगे, इसके साथ ही पढ़ लोगे, ठीक है। अब बात आती है कि हम लोग dispersion निकालते क्यों हैं, क्या ऑब्जेक्टिव है हमें dispersion निकालने का सीरीज में। तो सबसे पहले to test the reliability of an average, यानी कि हमने जो भी मीन निकाला, एवरेज निकाला, वो सही भी निकला है या नहीं, तो हम अपनी सीरीज के वेरिएशन को देखकर जज करते हैं।
ठीक है। सेकेंड चीज, to serve the basis for control of variability. हम इसमें ये भी देखते हैं कि आखिर हमारा डाटा इतना वेराई क्यों कर रहा है, तो वेरिएशन से हमें पता चलता है कि हमारा डाटा कितना वेराई कर रहा है और उसके पीछे के रीज़न फिर हम लोग फाइंड आउट करते हैं। थर्ड है guys, to make a comparative study. जब हमें एक सीरीज़ को दूसरी स्टडी, दूसरी सीरीज़ से कंपेयर करना होता है तो वेरिएशन काम में आता है। तो ये हमें ये बताते हैं कि एक सीरीज़ दूसरी सीरीज़ में कितना वेरिएशन है, कौन सी सीरीज़ ज़्यादा स्टेबल, स्टेबल है, कौन सी कांस्टेंट है, तो वो भी हमें किस में पता चलता है, dispersion में। फोर्थ है to serve as a basis for future statistical measures या एनालिसिस। तो हमें जो फ्यूचर और स्टैटिस्टिक्स एनालाइज करना होता है उसमें dispersion को यूज़ किया जाता है। जैसे अभी आप कोरिलेशन अपना चैप्टर पढ़ोगे, ग्रेजुएशन में रिग्रेशन चैप्टर है, तो उसमें हमें ये हेल्प करता है, तो इसलिए हम लोग dispersion को पढ़ते हैं। तो अभी आज हम गाइस सबसे पहले अपनी रेंज को पढ़ेंगे, मतलब लाइक जो फर्स्ट टॉपिक है इट्स वेरी इजी, इसको सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम लोग इसमें रेंज समझते हैं। रेंज के लिए हमारे पास तीन सीरीज हैं और हम तीनों ही सीरीज से सीखेंगे रेंज कैसे फाइंड आउट करते हैं, क्योंकि बहुत आसान है। देखो सबसे पहले आपके पास सामने है इंडिविजुअल सीरीज। इंडिविजुअल सीरीज किसे कहते हैं, जिसमें सिर्फ हमें एक्स गिवन होता है और उसकी फ्रिक्वेंसी गिवन नहीं होती। तो रेंज का फॉर्मूला क्या होता है, रेंज का फॉर्मूला होता है guys largest item minus smallest item, ठीक है। ये रेंज का सिंपल सा फॉर्मूला है जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में एल माइनस एस भी कहते हैं। तो इजीली निकाल सकते हैं। अगर 25 में से स्मॉलेस्ट आइटम हमारे सीरीज में कौन सी है, 5 है, तो माइनस करेंगे तो आंसर आ जाएगा 20, राइट। और अगर हमें डिस्क्रीट सीरीज देखनी है, देखो इसमें फ्रिक्वेंसी का कोई रोल नहीं होता, ये मेनली आपकी सीरीज का वेरिएशन देखता है। तो सीरीज ये है हमारी एक्स, ठीक है, फ्रिक्वेंसी नंबर ऑफ आइटम्स होता है, तो हमें एक्स को देखना है। अब इसमें भी 25 माइनस 5 करेंगे तो आंसर 20 आएगा। अब अगर हमारे पास कंटिन्यूस सीरीज है और वो 0 टू 10, 10 टू 20, 20 टू 30 चल रही है, तो हमारा रेंज क्या होगा, लार्जेस्ट आइटम हमारी सीरीज में है 50 और स्मॉलेस्ट आइटम है 0, तो 50 माइनस 0 आंसर विल कम 50। तो ये रेंज का सिंपल सा फॉर्मूला है, राइट। और अगर हमें इसका कोफिशिएंट ऑफ रेंज निकालना पड़े, कोफिशिएंट ऑफ रेंज में बहुत सिंपल सा फॉर्मूला होता है guys, L minus S divided by L plus S. तो आप लोगों को पता है एल माइनस एस हमारा कितना आ रहा है। अगर मैं पर सीरीज का करूं, देखो इस सीरीज में एल माइनस एस यानी कि अगर हम करें 25 माइनस 5 और 25 प्लस 5 तो कितना आएगा, 20 डिवाइडेड बाय 30। अगर हम इसको कट करें तो कितना आएगा, ज़ीरो पॉइंट सिक्स सिक्स ऐसे, तो हम ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन लिख सकते हैं। अगर हम डिस्क्रीट में कोफिशिएंट निकालेंगे तो फॉर्मूला सेम ही होता है, L minus S divided by L plus S. बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है। तो L is the largest item minus five और वही चीज़ नीचे प्लस हो जाएगी, तो आंसर सेम ही होगा। इस वाली सीरीज में नंबर अलग है तो आंसर निकालते हैं एक बार। L minus S L plus S, तो फिफ्टी माइनस ज़ीरो और फिफ्टी प्लस ज़ीरो, तो फिफ्टी डिवाइडेड बाई फिफ्टी कितना आ जाएगा आंसर आपका वन। तो ये कोफिशिएंट ऑफ range का फॉर्मूला था। तो एक बहुत सिंपल और सबसे आसान जो आपकी इस बुक में चीज़ है वो range है। I hope आपको समझ आई होगी, और अगर कोई भी डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पर Tabita Massey आइडियाज पे मैसेज कर सकते हो अपना क्वेश्चन, या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। Thank you.